रुकिए दोस्तों, आप अगर हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो थोड़ा पेशेंट बना के थोड़ा रुक जाइए, क्योंकि इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने का मिल जाएगा आपको। लेकिन दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिए, क्योंकि स्किप करने से आप जो इम्पोर्टेंट पार्ट है उसको छोड़ देंगे और आपका नॉलेज जीरो का जीरो रह जाएगा। तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ, बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो को एंजॉय कीजिए। कोई भी आपका क्वारी हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी से related हो या फिर कोई दूसरा related, आप हमें comment बॉक्स में दे सकते हैं। जानने के लिए दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और घंटे को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि रोजाना हम ऐसे ही जो है नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों पहले का दो मिनट यानी वीडियो का पहले का दो मिनट बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, इसलिए पहले का दो मिनट अगर आपने स्किप कर दिया तो वीडियो समझ में नहीं आया जाए।
दोस्तों आपको सीधा जाना है अपने ही कोई भी क्रोम ब्राउज़र के ऊपर, चाहे तो आप मोबाइल से भी ये सब कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे जो है लैपटॉप के माध्यम से आपको दिखाने वाला हूँ। इसमें देखिए आपको देख रहा होगा S B I online, S B I online ये वेबसाइट मिल जाएगा, गूगल में आप सर्च कर सकते हैं, ये वाला इंटरफेस आपको मिल जाएगा, जहाँ मिलेगा आपको
यूज़र आईडी यानी यूज़र नेम और पासवर्ड, उसके साथ कैप्चर कोड डाल के आपको ये फिल कर देना है। लेकिन इसको करने के लिए आपको बेसिक कुछ चीज़ें आपके पास होना ज़रूरी है, जैसे कि आपके पास वही सिम होना ज़रूरी है जो बैंक में एक्टिव है, वो सिम आपके पास होना ज़रूरी है, क्योंकि आपके पास आ जाएगा एक ओटीपी, उस ओटीपी के माध्यम से ही आप ये कर पाएंगे। उसी के साथ आपको दूसरा जो बेसिक चीज़ है आपके पास तो दोस्तों सब कुछ है हमारे पास, तो हम जल्द से इसको शुरू करते हैं। तो ब्राउज़र पे जाने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, आपको इसमें रजिस्टर न्यू एक्टिवेशन एक्टिव पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। उसके साथ ओके कर देने के बाद, क्योंकि आप नए आप पर रजिस्टर कर रहे हैं तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें इसमें देखिएगा पॉपअप एक आ गया, इस पॉपअप को आपको अलाउ कर देना है, ऑलवेज अलाउ पॉपअप कर देना है, नहीं तो ये नहीं खुलेगा। ये क्रोम ब्राउज़र पे होता है, पहले दफ़ा आपने खोला है क्रोम ब्राउज़र पे तो ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इसके ऑलवेज अलाउ पे क्लिक कर देना और डन पे क्लिक कर देना है। तो करने के बाद अभी करके देखते हैं, अभी फिर ओके कर देते हैं। करने के बाद ये देखिए एक नया विंडो आपके सामने खुल जाएगा, इस तरह से खुल जाएगा। उसी के साथ न्यू यूज़र registration आपको कर देना है, उसी के साथ activation for the user name, तो ये मिल जाएगा आपको न्यू यूज़र registration पे। फिर नेक्स्ट बटन पे जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इसमें दिखाई देगा एक फॉर्म, तो इसमें आपको अकाउंट नंबर डालना है, सीआईएफ नंबर डालना है, ब्रांच नेम डालना है, country name and registered mobile number डालना है। ये फॉर्म आपको फिल करके सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। हम इस फॉर्म को फिल कर लेते हैं अभी।
फिल करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। लास्ट में आपको ये कैप्चर कोड डाल के सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा रुकिए, ये देखिए नंबर मेरा पहले से ही रजिस्टर्ड है, लेकिन मुझे पता नहीं मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड क्या है, तो हम वही निकालेंगे। अगर पहले से हमारा रजिस्टर्ड है तो आपका दूसरा बार आपका रजिस्टर नहीं होगा। हम अभी निकालेंगे हमारा रजिस्टर्ड जो यूज़र आईडी था, तो वो रजिस्टर्ड यूज़र आईडी क्या है, उसी के साथ पासवर्ड क्या था, वो सब हम इसमें निकालने वाले हैं, रिकवरी करने वाले हैं। तो पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप मत करना क्योंकि फाइनेंशियल मैटर है, आपको ध्यानपूर्वक इसको देखना है। हम फिर से चले आए हमारा होम पेज पे। आने के बाद इसमें देखिए यूज़र न्यू यूज़र, क्योंकि हमारा रजिस्टर्ड है इसलिए हम न्यू यूज़र नहीं करेंगे। तो हम फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड इस वाले बटन को क्लिक करना है। हमको इस वाले बटन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह से ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें देखिए forget my login password, forget user, तो set login password, recent user ID through SMS, तो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा। तो हम इसको ही यूज़ करते हैं और इसको ही यूज़ करते ही हुए हमें जो है हमारा आईडी और पासवर्ड रिकवरी करना है। तो हमारा लिए ये ऑप्शन सही होगा क्योंकि हमने पहले से रजिस्टर किया है किया है। तो आपको ये वाला ऑप्शन चयन करना है, सिलेक्ट करना है। उसी के साथ फॉरगेट यूज़र नेम आपको पहले जो है ले लेना है यूज़र आईडी, तो ही आपको ये मिल जाएगा। ध्यान देने वाली बात ये है दोस्तों, रिसेंट यूज़र आईडी तो थ्रू एसएमएस, तो ये आपका एसएमएस थ्रू से आ जाएगा, बहुत सारा ऑप्शन इसमें मिल जाएगा। लेकिन आपको ब्रांच से भी अप्रूव कर सकते हैं सेट लॉगिन पासवर्ड, तो हम इसमें कोई ऑप्शन नहीं, फॉरगेट यूज़र नेम और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। अभी हम C A C I F number ये आपका पासबुक में मिल जाएगा, इसको देखते ही आपको यहाँ से फिल करना है, पासबुक से देख के यहाँ से फिल करना है। उसी के साथ बाकी जो है कंट्री वगैरह, मोबाइल रजिस्टर मोबाइल वगैरह और कैप्चर कोड डाल के आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। हम यहाँ जो है कैप्चर कोड डालने वाला है, तो ये ए एट फोर सेवन टू ये डालने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद इसमें देखिए एक ओटीपी चला आया है हमारे मोबाइल पे, तो हम इस मोबाइल को ओटीपी को लेके इसमें हम डाल देंगे। उसी के साथ कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे तो हमारा इसमें यूज़र आईडी जो है निकल के आ जाएगा, जो हमने पहले सेट किया था। कौन सी यूज़र आईडी हमको भूल, हम जो भूल गए थे वो यूज़र आईडी हमको फिर से मिल जाएगा। यहाँ पर ओटीपी हमने डाल दिया। उसी के साथ ये देखिए यूज़र आईडी हमको जो मिल गया है, हमारा पहला का जो सेट किया हुआ यूज़र आईडी वो हमें अभी मिल गया है। अभी हमको पासवर्ड जो है इसका निकलना है, हमने देख लिया। लेकिन पासवर्ड के लिए आपको अगेन जाना है इस वाले ऑप्शन पर जाके login forget login my password पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से आ जाएगी। इसमें यूज़र नेम यानी जो आपने निकाला है अभी उस यूज़र नेम को इसमें टाइप करेंगे। साथ ही साथ आपका account number, country name, mobile number, date of birth और ये कैप्चर कोड डाल के इसको सबमिट कर देना। कंप्लीट इसको भर दिया। उसी के बाद हम इसमें सबमिट बटन पे क्लिक कर दिया। करने के बाद ये देखिए एक और ओटीपी जो आपके मोबाइल नंबर पे चला गया है, उस ओटीपी को इसमें डालते ही आपको कंफर्म बटन पे क्लिक कर देना है। तो ओटीपी को डाल दिया, सबमिट बटन पे क्लिक कर दिया। उसी के साथ देखिए use using ATM card detail, using profile password, Reset your login password with with branch verification, यानी आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, प्रोफाइल पासवर्ड से भी कर सकते हैं या फिर ब्रांच से भी वेरिफिकेशन करके ये कर सकते हैं। लेकिन हम इसमें यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल्स से ये प्रोसेस हम करने वाला है। तो इसमें हम पहले वाला ऑप्शन जो है इसमें सिलेक्ट कर लेंगे, जो reset your password with branch active verification, ये वाला हम एक्टिवेशन नहीं करेंगे तो ब्रांच से करना पड़ेगा। ये एटीएम कार्ड का डिटेल्स हम इसमें इनपुट करेंगे, इसलिए आपको एटीएम कार्ड होना ज़रूरी है, जो कि आपके साथ ही रहना चाहिए तो ही होगा। तो हम इसमें सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद ये दूसरा एक विंडो खुल जाएगा। ये कोई बात नहीं, इसमें एडवांस कर दिए, ऐसा आएगा तो आप एडवांस करना है। उसी के साथ ये अनसेव पे आपको क्लिक कर देना है। ये कोई डरने की बात नहीं, ये एक सिक्योरिटी पर्पस के लिए है, तो आपको अनसेव कर देना है, नहीं तो ये ऑप्शन आपके लिए अलाउ नहीं होगा। साथ ही साथ आपका कार्ड का डिटेल्स कुछ इस तरह से आ जाएगा, क्योंकि पहले से आपने रजिस्टर किया हुआ है। आपने आपका कार्ड का नंबर जिसमें अंत का सभी नंबर देखना है, आपका डिस-, डिस्प्ले नेम आ जाएगा। तो उसी के साथ इसमें कंफर्म बटन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह से आ जाएगा नीचे वाले तो ऑप्शन में भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप कंफर्म कर देना। उसी के साथ आपको ये वाला फॉर्म मिल जाएगा, इसको आपको फिल करना है। ये आपका कार्ड का एक्सपायरी डेट बोल रहा है, मंथ और ईयर आपको इसमें इनपुट कर देना है। साथ ही साथ नेक्स्ट में आपको कार्ड होल्डर की नेम, यानी आपका एटीएम कार्ड के ऊपर जो नेम है अल्फ़ाबेटिकली वही नेम इसमें टाइप कर देना है। और टाइप करने के बाद आपको पिन नंबर, जो आपका एटीएम का पिन है उसको ही आपको डालना है, नहीं कि आपका जो पोस्टल पिन है उसको डालना है। तो एटीएम का पिन हमने डाल दिया। साथ ही साथ ये कैप्चर कोड जो है आपके सामने जो टेक्स्ट आया है, इमेज आया है, उसको आपको इसमें इनपुट कर देना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। बस इतना से करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा, ये देखिए सक्सेसफुल हो चुका है। तो आपका ये जो रेफरल रेफरेंस नंबर आ चुका है, उसी के साथ आपको ऑप्शन मिल जाएगा इंटर योर लॉगिन पासवर्ड। तो लॉगिन पासवर्ड ये पुराना वाला पासवर्ड आपको नहीं देना है, आपका नया जो भी पासवर्ड आप चाहे उसको इसमें इनपुट कर सकते हैं। ध्यान में रखना है एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, इसमें नीचे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कैसा आपका पासवर्ड का स्ट्रक्चर होगा, उसको पढ़ के आपको एट कैरेक्टर का कोई भी पासवर्ड डालना है, हैश एट द रेट कुछ भी डालना है। साथ ही साथ जो, जो नंबर है कुछ नंबर भी इसमें आपको इंस्ट्रक्शन के हिसाब से डालना है और कंफर्म लॉगिन पासवर्ड पे आपको अगेन वही पासवर्ड टाइप करना है। आप अंत में ये सभी करने के बाद आपको सबमिट बटन पे जो है क्लिक कर देना है। तो हमने इसमें सबमिट बटन पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये देखियो अभी ये हो गया है, your login password has been reset successfully. हमारा जो सक्सेसफुली लॉगिन पासवर्ड वो सेट हो चुका है।
तो ऐसे ही आपने घर बैठे अपने लैपटॉप या फिर मोबाइल से आप ये सब कर सकते हैं। आप हमने यही प्रैक्टिकल आपको दिखाने के लिए ये वीडियो बनाया है। साथ ही साथ आप इसमें यूज़र आईडी आपका जो रिकवरी हो चुका है उसको आप टाइप कीजिए, नया पासवर्ड जो आपने अभी एंट्री किया था उस पासवर्ड को इसमें लगाइए और ये कैप्चर इमेज आपको इसमें भरना है। साथ ही साथ लॉगिन करके आपका नेट बैंकिंग में प्रवेश आप कर सकते हैं। लॉगिन आईडी जो है भर लिया है, उसी के साथ हम लॉगिन पे क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद इस तरह से आपके मोबाइल पे एक ओटीपी चला जाएगा, क्योंकि ये फाइनेंशियल मैटर है, सिक्योरिटी के पर्पज़ के लिए आपका हर दफे जब भी आप लॉगिन करेंगे एक ओटीपी आपके मोबाइल पे चला जाएगा। ओटीपी को आपको इसमें डालना है और डालते ही सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। हम ओटीपी इसको डालने वाले हैं अभी। ओटीपी की डालते हुए हम इसमें कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे। और एक बात, आप अगर आपके पास ओटीपी नहीं जाता है, नहीं सेंड होता है, तो इसमें आपका click here to resend the OTP, तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो हमारा ओटीपी आ चुका है तो हमने इसमें डाल दिया और अभी हम इसमें सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट बटन क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आ जाएगा पूरा का पूरा। इसमें आप चाहे तो अपडेट करा सकते हैं, जो आपका ईमेल एड्रेस है, चाहे तो बाद में ये लेटर भी कर सकते हैं। तो पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन आपके सामने खुल जाएगा। तो इसमें हम लेटर कर देंगे अभी फ़िलहाल के लिए। तो इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा account statements, account summary, profile आपका, ई स्टेटमेंट, पेंडिंग स्टेटमेंट जो भी है, कब का कितने दिन तक आपका ट्रांजैक्शन हुआ था, ट्रांजैक्शन लास्ट टेन ट्रांजैक्शन आपको मिल जाएगा और उसी के साथ कहाँ ट्रांजैक्शन हुआ था पूरा का पूरा व्यू आप, आप इसमें देख सकेंगे। साथ ही साथ चाहे तो आप किसी को भी अकाउंट पे, किसी का अकाउंट पे ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, पैसा वगैरह जो भी आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं इस, इस नेट बैंकिंग से आप सभी सुविधा लाभ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था बेसिक इंफॉर्मेशन जो कि आपके पास अगर यूज़र आईडी नहीं है तो कैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन करने के लिए प्रोसेस न्यू यूज़र के लिए दूसरा है, अगर पहले से आपका रजिस्ट्रेशन है ऑनलाइन लेकिन आपको पता नहीं आपका यूज़र आईडी क्या है, पासवर्ड क्या है, पूरा रिकवरी करने के लिए हमने पूरा का पूरा वीडियो में हमने डिटेल्स वगैरह जो है दे दिया है। ये पूरा का पूरा ऑप्शन आपको मिल जाएगा लॉगिन आईडी और पासवर्ड को यूज़ करते हैं। अगर नहीं है आपको पता कैसे करेंगे तो हमारे वीडियो अंत तक देखने से आपको सभी कुछ जो आपका क्वारी हो, जो भी आपका क्वेश्चन हो मिल जाएगा पूरा का पूरा। इसमें टेन ट्रांजेक्शन दिखाएगा, लास्ट टेन ट्रांजेक्शन इसका डेट के हिसाब से कितना डेबिट हुआ, कितना क्रेडिट हुआ, पूरा का पूरा बैलेंस आपको दिखाएगा, पूरा का पूरा हिस्टोरी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। दोस्तों कैसा लगा वीडियो लिखेगा नीचे कमेंट बॉक्स पर, फिर एक नए वीडियो लेके आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए अलविदा। Thank you दोस्तों।